जैसे कि गवतम बुद्ध ने कहा है मनुश्य अपना स्वास्तिया खुद ही तई करता है अगर हम हमारे स्वास्तिया का ख्याल नहीं रखेंगे तो वो हमारा ही नुकसान है तो इस बात को समझाने के लिए हम लोग एक नाटक प्रस्तुत करने जा रहे हैं जिसमें गबर की सेना और मुन्ना भाई आदी लोग होंगे तो चलिए देखते हैं अरे हो समझा क्या हो गया कालिया को कालिया को खासी हो गई है सर्दार कितने दिलों से खासी है कालिया दो हफ्तों से सर्दार दो हफ्तों से और तुम अभी बता रहे हो क्या सोचकर नहीं बताया सर्दार खुश होगा शाबाशी देगा तो गबर के कहने पे कालिया रामगर्ड के पी एजसी छोकी होता है प्राइमरी हेल्स सेंटर जाता है छा डोक्टर मुन्ना और उनके साथी सरकिट मोजूद है देखते हैं आगे क्या होता है हाँ राम तो पसीना आता है भाई इसका टीबी का रिपोर्ट घरवाना ही पड़ेगा हाँ कालिया तो सुन टेंशन मत ले अब उन है ना जा जाके टीबी का रिपोर्ट करा ले ठीक है डोक्टर डोक्टर मुन्ना के कहने पर कालिया डीटी सी छोके होता है डिस्ट्रिक्ट यूबर कुलोसिस सेंटर जाता है और वहां स्वामी और रुस्तम मोजूद है अब आगे देखते है यह डोक्टर मुन्ना ने लिया है क्या नाम रापका कालिया कहां से हो आप यहीं रांगर्श है देखें रिपोर्ट के वानुसार आपको सेंपल देना होगा आपने स्पूटम का सून रुस्तम इसको दो गर्टेंडर दे तो स्पूटम करेक्शन के लिए दो क्यों दो देने होंगे अभी और एक्षाल सूब क्यों दो नहीं चाहिए तो गबर के कहने पर बसंती रामगर्ट के पीच सी जाती है चाहर डॉक्टर सुमन मौझूद है देखते हैं आगे क्या होता है बताब क्या नाम है तुम्हारा बसंती नाम है पेरा अच्छा और क्या करती हो तुम मैं गोड़ा कारी चलाती हूं बोलो क्या हुआ है तुम्हें मुझे खार आता है शाम को पसीना आता है और मेरा मज़ें भी कम होने लगा है डॉप्टर जी अच्छा अच्छा यह सब तो टीवी की निशानिया है लेकिन हम अब यह से नहीं कह सकते हैं तो मैं कर जाके रिपोर्ट कराना होगा डॉक्टर सुमन के कहने पर बसंती डीटी सी जाती है और वहां स्वामी और रुस्तम मौजूद है अब आगे देखते हैं किया ना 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 यहांए पतंती नाम है मेरा अच्छी क्या है फोड़ा जाती हूँ तो यह प्रट के मुट्पर साथ में अपने सुटम के दो कलेक्शन दे रहा होगे अब गालिया और बसंती का रिपोर्ट आ गया है और वो दोनों डॉक्टर मुन्ना और डॉक्टर सुमन को मिलने आये है तो चलो देखते हैं रिपोर्ट में क्या आया है क्या हो डॉक्टर? वासंती तुमारा टीबी का रिपोर्ट पोचिटिवाया है ओर सब ठीक हो जाएद ये लो कालिया ये तुमारे ही डवाई है और सुनो तुम दुनो थोड़ा ध्यान रखना और ये जो मास्क पहन के रखना और बच्चों से थोड़ी दूरी बनाए रखना अब 6 महीने गुजर चुके है और टीबी का इलाज भी खतम हो गया है तो कालिया, गबर और सांभा अपने रामगड के किले पे मौझूद है तो चलिए देखते हैं क्या हुआ कालिया के टीबी के इलाज का अब पूछ के आते हैं अप मैंसे गबर सिंग कौन है? बचंती तुम्हारे साथ काम करती है? क्या काम है आपको? उनका इलाज चल रहा है पर वो अब तक मिलने नहीं आई अरे बाप रे आप लोग बसंती को लेने आये हैं क्या? लेने नहीं आये हम उनको, बसंती की लाग के बरे में पुछने आये हम कहा है बसंती? यह तो उसके घर जाके रामलाल को पुछना बहुता जाओ तुम उनको रामलाल के घर लेके जाओ जहां रामलाल घर का काम कर रहा है, चलिए देखते हैं बसंती को क्या हुआ है जहां पर बसंती को देखो उसने दवाई ली तो ठीक हो गया काल्या तो ठीक हो गया कि अब भी भी बहुत रुक्त हैं फिर से दवाई शुरू करेंगे टेंशन मत लो अपन है ना हाँ अब मैं भी तमई से दवाई लोगी और बसंती अब हमें तुम्हारा फिर से रिपोर्ट कराना होगा जिससा में पता चले तुम्हें छे महीने दवाई लेनी है, आज महीने या दो साल तक अरे रे इतने समय ततम मैं दवाई कैसे दोंगी आप चिंता मत्रिया, डोक्र साब मैं इसको समय सर दवाई देदू हाँ राम लाल, अगर तुम बसंती को समय सर दवाई दोगी तो सरकार तुमें साड़े साथ सरू देगी हाँ, अब मैं भी ठीक हो जाओंगी ऐसे कि आप लोगों ने देखा कि कालिया ने उसकी दवाई का कोर्स पूरा किया तो उसका इलाज अच्छे से हो गया जबकि बसंती ने अपनी दवाई नहीं ली तो उसका इलाज वापस से करना पड़ेगा और उसमें अधिक समय भी लग सकता है तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप जब भी कोई टीबी की दवाई शुरू करें तो उसका कोर्स पूरा कीजिया अब मैं आपको टीबी की निशानियों के बारे में बताना चाहूंगी तीन सब्ता से अधिक तक खासी होना, शाम के वक्त बुखाराना, अचानक से वजन कम हो जाना, रात को खासी होना, बलगम में खून दिखना आपको सरकारी सुपिधाओं के बारे में भी पता होना चाहिए जैसे कि निक्षई पोशन योजना, निक्षई मित्र योजना, निक्षई आउशदी एप्लिकेशन टीबी से खयाल करें, अपनों का वजाओ करें तीनी को ना करें, जीवन को खा करें येज़िए टीबी